बाबरी मज़िद रामजन भूमी विवाद का आज 19वा दिन था और मुस्लिम पक्षकार की तरफ से तीसरी दलील पेश की गई और तीसरी दलील में ही जो मुस्लिम पक्षकार है राजीव धवन उनको धंकिया मिलने लगी तो वही पैरवी करने वाले इकबाल अंसारी पर हमल हो जाता है सुप्रेम कोट में इकबाल अंसारी के हमले को ले करके जिक्र छिड़ता है और उसी पर बात करने के लिए आज 19वे दिन क्या कुछ घटा है पहले बात करेंगे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है एडवोकेट फराहाश्मी जिन से जानेंगे कि जो परीके से अपनी बात को रखा गया है जी पहले तो आज कोट में आर्गुमेंट ही इस बात से स्टार्ट हुआ राजीव सर ने बताया पहले उनने यही मुद्दा उठाया कि इकबाल जो मौहमद हाशिम जी की बेटे हैं उन पे जो हमला हुआ था तो चीफ हमारे चीफ जि मैं उननिसवा दिन था आज और तीसरे दिल पर तीसरे दलील पर ही मुस्लिम पक्षकारों की हमला हो जाता है दमकी मिले लगती है तो आज क्या कोट का महल गरम था किस तरीके से अपनी बात को मुस्लिम पक्षकारों ने रखा है कैसा महल था कोट का क्योंकि अक्सर लोग ज आशन दिये जा रहे हैं कुछ ऐसी बातें नहीं ऐसा बिलकुल नहीं है कोट में शांती पूर्वक महाल है प्रोसीडिंग बहुत ही आराम से सुनी जाती है सवाल हमारे जजिस पूछते हैं राजी दवन जी जवाब देते हैं और जो अधर साइडे जो हिंदू पक्ष के जो अगर वो कुछ बीच में बोल भी देते हैं तो हमारे चीफ जस्टिस उनको डाटके बिठा देते हैं मैं आज का कोर्ट में किस तरीके से अपनी बात को रखा है क्योंकि जो दलीले बाहर आई है क्या-क्या बाते आज के दिन 19 दिन पर रखी गई जैसे कि मैंने आपको कल ब राम मंदिर जो राम चबूतरा है वो पहले आंगन के बाहर था अब उनने 1914 के बाद उसको गोल गुम्बद के अंदर नीचे रख दिया गया उसके मैंनेजमेंट को और पजेशन को लेकर बाते हुए मैं जो देखा गया है कि लगातार ये कहा गया है और राजीव दवन जी ने भी आज दलील रखी है अपनी कि जो गुम्बद बाबरी मजजित का तोड़ा गया था ये कहते हुए कि यहां मंदिर है तो जो बाते रखी हैं क्या जजिस पूरी तरीके से उन बातों को कंसीडर कर रहे हैं या सबूत जब पेश करने की दलीले आ रही है तो हिंदू पक्ष की तरफ से कोई हंगामा कुछ ऐसा देखने को मिल रहा है कोर्ट में जी नहीं ऐसा तो नहीं है जजिस अपने क्वेशिन पूट अप करते हैं और राजीव सर उनका चवाब देते हैं और सर की जो गुमबज है उसके नीचे राम मंदिर का अस्तिफ नहीं है मैं जो आज दलीले पेश की गई इकबाल अंसारी पर हमला होता है उसी को लेकर के बहश शुर होती है इस पर कोट का क्या रवाया है क्योंकि लगातार देखने को मिला है पहले दिन से लेकर के 16 दिन तक ह इसी तरीके का कोई हंगामा नजर नहीं आता मुस्लिम पक्षकार बोलते हैं तो हंगामा साफतोर पर खड़क किया जाता है क्या जो सबूत जजिस मांग रहे थे हिंदू पक्षकार के लोगों से तो हमें यही सुनने को मिला के सबूत जो है वो डकैत ले गए 1982 में डकैती ह जवन वो पूरी तैयारी से पूरे सबूतों के साथ कोट के सामने पेश हो रहे हैं जी हां आज तीसरा दिन था तो आज जिस तरह कि उनने बात रखी निर्मोही अखाडे को लेकर और मैनेजमेंट को लेकर उनने ये कहा कि मैनेजमेंट अगर वो किस चीज का अधिकार चाहिए इस तरह की सवाल जवाब हुएं और जो चबूतरे की बात थी उसमें सर ने ये कहा कि चबूतरे पहले 1949 के पहले वो बाहर था और 1949 के बात उसको अंदर शिफ्ट कर दिया गया और उनके हिसाब से हिंदू को कभी रोका नहीं गया वो जमीन हमारी थी वहां पे नमा से पढ़ी जाती थी वो मस्जद थी लेकिन हिंदू को कभी रोका नहीं गया तो मैं तो वो किस पार्ट की किस पार्ट की स्टेटस की मांग कर रहे हैं कौन से अधिकार की बात करें बाहर की आंगन की बात करें या अंदर की अधिकार को वो मांग रहे हैं ये अभी तक सामन कर दिया है जो उनको धंक्या मिल रही थी वह कैरला के एक प्रोफेसर थे जन्होंने उनको लेटर लिखा था और काफी परसनल चीज पर उनको टागेट किया गया था कि वह उनकी फैमिली में सब खराब हो जाए वह खुद वह खुदी वह खुद कुछ ना कर पाएं इस तरह क बाते उस लेटर में लिकी गए थी तो उस डॉकमेंट को उनने एनेक्ष करके कोट के सामने दिखा के तभी नोटिस इशू हुआया तो एडवोकेट फराहाश्मी हमारे साथ मौजूद थी जिनों ने हमें बताया कि आज 19 दिन पर कोट का महौल कैसा था और जो दलीले पूरी तैयारी और पूरे सबूतों के साथ पेश हो चुके हैं पूरे सामे पका मौजद देता तैयाराश। झाल पूरे सामे टा जा चुके हैं